मेरे पास ये जो डिवाइस है दोस्तों tecno ब्रांड की है और इसका मॉडल नंबर आपको बता देता हूँ। मॉडल नंबर है tecno spark go 2023। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है tecno spark go 2023। और दोस्तों आज की इस video में मैं आपको इस डिवाइस का frp lock यानी कि gmail id lock remove करने का सबसे लेटेस्ट तरीका बताऊंगा। एक चीज़ ध्यान दीजिए दोस्तों, अभी जो लेटेस्ट सिक्योरिटी आई है उसमें जब आप डिवाइस का frp bypass करते हैं तो एक छोटी सी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है और इसके लिए आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, तो इसका सोल्यूशन मैं इस video में आपको बताऊंगा। चलिए दोस्तों जल्दी से मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है tecno spark go 2023, ये पूरी तरह से frp lock है, यानी कि gmail id lock है। कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं, नीचे की तरफ नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो आपको करना क्या होगा, डिवाइस को जल्दी से किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ पे डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया। कुछ सेकंड वेट करिए, अभी ये आगे प्रोसेस करेगा। ध्यान दीजिए, एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, इस ट्रिक से आप tecno के एक्स वाई जेड उन सभी मोबाइल का frp bypass कर पाएंगे जिनमें आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, चाहे वो android 11 हो, 12 हो या 13 हो, सबका frp बिल्कुल इसी तरीका, तरीका से bypass होगा, ठीक है। यहाँ से हम डोंट कॉपी करते हैं, ओके। और ये देखिए, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस frp lock होती है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन वेरीफाई पिन, यानी कि आपको ये पिन वेरीफाई करना होगा। तो दोस्तों ये जो पिन है, पिन हमें नहीं पता है। ध्यान दीजिए, पिन की जगह पे पैटर्न या पासवर्ड का भी ऑप्शन हो सकता है। क्योंकि पिन का ऑप्शन है और पिन हमें नहीं पता है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए यूज google account इंस्टीड का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करें तो अब देखिएगा यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट, यानी कि आगे चल के डिवाइस का frp bypass करने के लिए हमें इसी डिवाइस का जीमेल आईडी यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। आप देख सकते हैं वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया, कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस हमारी frp lock है। तो अब देखिए कैसे इसका frp bypass करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ से बैक चलेंगे कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहाँ पे हमने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। तो यहाँ से हम बैक चलते हैं, ओके, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे। ये देखिए यहाँ पे हम आ गए। यहाँ पे डिवाइस को हमने वाईफाई से कनेक्ट किया है। सिंपल इस नेटवर्क पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको शेयर पे क्लिक करना है। नियर बाई का ऑप्शन है, नियर बाई पे क्लिक करिए। ओके, यहाँ से सिंपल टर्न ऑन पे क्लिक करिए। नीड हेल्प शेयरिंग दिखेगा, आप सिंपल इस पे क्लिक करें। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ऊपर की तरफ थ्री डॉट दिखेगा, ये देखिए थ्री डॉट दिखा, आप थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद शेयर आर्टिकल पे क्लिक कर दें। ओके, शेयर आर्टिकल पे क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे शेयर के ये सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ देखिए फोनिक्स है, फोनिक्स, ठीक है, आप फोनिक्स पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ फोनिक्स पे क्लिक कर दें तो आपके डिवाइस में ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। ये ब्राउज़र ओपन करने का तरीका है, यहाँ से एग्री करिए। ओके, ये देखिए ब्राउज़र फोनिक्स ब्राउज़र होता है, ये ओपन हो गया। यहाँ इस एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे हम सिंपल टाइप करेंगे एड रोम, ठीक है। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं एड रोम टाइप किया मैंने, उसके बाद एंटर करेंगे।
ओके, bypass google account 2023 मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो एडरोम की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। कुछ सेकंड वेट करिए, ये देखिए एडरोम की वेबसाइट ओपन हो गई, ठीक है। यहाँ से दोस्तों हम ओपन सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग यहाँ पे ओपन हो गई है, ठीक है। प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे नीचे आएंगे दोस्तों तो आपको दिखेगा ऐप मैनेजमेंट, ये रहा, इस पर क्लिक किया। उसके बाद ऐप लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो सारे एप्लीकेशन की लिस्ट यहाँ पे आपको शो कर जाएगी। ये देखिए सारे एप्लीकेशन की लिस्ट यहाँ पे शो कर गई, ठीक है। अब यहाँ से दोस्तों आप किसी भी एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं, ये देखिए एंड्रॉयड ऑटो पे मैंने क्लिक किया, ये देखिए वर्क नहीं कर रहा है। ओके, एंड्रॉयड सेटअप, मतलब यहाँ पे यही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है और इसी के लिए आपके कमेंट्स आ रहे हैं दोस्तों। आप किसी भी एप्लीकेशन पर क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे ये ओपन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन क्या है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से आपको बैक आना है, बैक आइए, शेयर आर्टिकल वाले ऑप्शन पे आपको बैक जाना, ठीक है। तो यहाँ से बैक चलेंगे, बैक चलेंगे, ओके, और एक पॉइंट और बैक आएंगे, बैक आएंगे, ठीक है। जहाँ पे शेयर आर्टिकल का ऑप्शन था आपको वहाँ पे आना है, तो यहाँ से हम बैक चलते हैं, ओके, एग्जिट, ठीक है। ये देखिए थ्री डॉट का ऑप्शन आ गया, हेल्प वाले ऑप्शन पे आपको बैक आना है, थ्री डॉट पे क्लिक करिए, शेयर आर्टिकल पे क्लिक करिए, तो शेयर के सेम पहले की तरह सारे ऑप्शन यहाँ पे शो करेंगे। यहाँ पे एक्स शेयर मिनी दिख रहा है ना, आप इस पर क्लिक करिए, ओके। तो एक्स शेयर मिनी आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगा और यहाँ पे कुछ परमिशन आपसे मांगेगा, तो सारे परमिशन को आपको जो है कि बारी बारी इनेबल करना है, ऑन करना है, ठीक है, और अलाउ करना है, ठीक है। तो ये देखिए परमिशन को मैंने अलाउ किया, यहाँ पे क्यूआर कोड आ गया। और अब देखिए दोस्तों, अब आपके पास होना चाहिए कोई अनदर एंड्रॉयड डिवाइस। तो दोस्तों ये मैंने एक दूसरी डिवाइस ले ली है, ठीक है। अब देखिए इस डिवाइस में आपको करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, ठीक है। प्ले स्टोर ओपन करिए, सेम एप्लीकेशन आपको यानी कि एक्स शेयर एप्लीकेशन इसमें आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं टाइप करूंगा एक्स शेयर, ये वाला एप्लीकेशन रहा, इसे इंस्टॉल करेंगे। एक्स शेयर या एक्स शेयर मिनी दोनों एप्लीकेशन एक ही होता है, ठीक है। इंस्टॉल हो रहा है, मैं मिनिमाइज कर देता हूँ। उसके बाद आपको ब्राउजर ओपन करना है, कोई भी ब्राउजर ओपन कर लें। मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउजर ओपन करूँगा। यहाँ पे आपको एड्रेस बॉक्स पे टाइप करना है एड रोम, डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं। तो मैं एड रोम टाइप किया मैंने, bypass google account 2023 दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए तो आपके डिवाइस में जो है कि एड रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओपन हो गई। यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, यहाँ से आपको दो एप्लीकेशन डाउनलोड करने हैं। सबसे पहला एप्लीकेशन एंड्रॉयड 8 9 10, आप इस पर क्लिक करिए, ओके, डाउनलोड एनीवे पे क्लिक करिए, ये एप्लीकेशन डाउनलोड होने लगेगा। उसके बाद FRP bypass, आप इस पर क्लिक करिए तो ये भी एप्लीकेशन डाउनलोड होने लगेगा। यहाँ से डाउनलोड एनीवे पे क्लिक कर दें, ठीक है। यहाँ ऊपर की तरफ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए दोनों एप्लीकेशन डाउनलोड हो गए, ओके। अब देखिए दोस्तों एक्स शेयर आपने इंस्टॉल किया था उसे ओपन करना है, ठीक है। तो एक्स शेयर इंस्टॉल हो चुका होगा, ये रहा, ठीक है। आप इसे ओपन करिए, यहाँ से एग्री करिए, परमिशंस जो भी आएंगे सारे परमिशंस को आपको अलाउ करना है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों दो एप्लीकेशन जो आपने डाउनलोड किया था इसमें सेंड करना है, लेकिन यहाँ पे छोटी सी प्रॉब्लम है, क्यूआर इसमें आना चाहिए लेकिन ये उल्टा इस डिवाइस में है, tecno वाली डिवाइस में। कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपको सेंड करना है ना, तो सिंपल आप यहाँ सेंड पे क्लिक करिए, ग्रांट परमिशन, आप इस पर क्लिक करिए, इसको ऑन करिए, उसके बाद बैक आइए, ठीक है। एप्लीकेशन सेंड करना है, एपीके पे क्लिक करिए, दोनों एप्लीकेशन यहाँ पे शो कर रहे हैं, दोनों एप्लीकेशन को आप यहाँ से चेक करिए, उसके बाद सेंड पे क्लिक करिए। परमिशंस आ गए, जो भी परमिशंस आएंगे उसे ऑन करना है और अलाउ करना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं ऑन करता हूँ, जो अलाउ नहीं है उसे अलाउ करूँगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये क्यूआर कोड आ गया, ओके। दोनों में क्यूआर कोड है, एप्लीकेशन सेंड हो नहीं पाएगा। कैसे सेंड करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। आपको करना क्या, यहाँ से एक पॉइंट बैक आना है, ओके। बैक आने के बाद और बैक आइए, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पे रिसीव का ऑप्शन है, आप रिसीव पे क्लिक करें। रिसीव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ परमिशन है, सारे परमिशन को आपको सिंपली अलाउ करते रहना है, ठीक है। ऑफ है तो ऑन करना है। उसके बाद यहाँ से गॉट इट करिए। ये देखिए यहाँ पे ये क्यूआर कोड आ गया, ठीक है। अब सॉरी स्कैनर आ गया। अब इस क्यूआर कोड को आप सिंपल स्कैन कर लें। स्कैन करेंगे दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी, ठीक है। कुछ सेकंड वेट करिए, अभी देखेंगे दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे एक छोटा सा ट्रिक है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो गई। यहाँ देखिए रिसीव और सेंड का ऑप्शन आ गया, रिसीव और सेंड का ऑप्शन आ गया, ठीक है। अभी करना क्या है दोस्तों, एप्लीकेशन ये जो डिवाइस मैंने दूसरी डिवाइस ली है, ये वाली डिवाइस, ठीक है, इस डिवाइस से इस डिवाइस में सेंड करना है, ठीक है। आप सिंपल सेंड पे क्लिक करें, उसके बाद सी मोर पे क्लिक करें, उसके बाद एपीके पे क्लिक करें, तो ये दोनों एप्लीकेशन शो कर दिए। दोनों एप्लीकेशन को चेक करिए, उसके बाद सेंड पे क्लिक करिए। अब देखिए ये सेंड हो गया, यहाँ पे रिसीव होगा। आप यहाँ रिसीव पे क्लिक करें तो ये देखिए दोनों एप्लीकेशन सेंड हो गए। ये देखिए FRP bypass इंस्टॉल हो रहा है, Android 8 9 10 वेटिंग में है, ठीक है। तो कुछ सेकंड वेट करिए, ये ऑटोमेटिकली सेंड भी हो गया और इंस्टॉल भी हो जाएगा। यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ जाएगा। ध्यान दीजिए दोस्तों, tecno की एक्स वाई जेड किसी भी मोबाइल में अगर एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं, एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है, तो इसका सोल्यूशन मैंने आपको बताया। ये देखिए एप्लीकेशन सेंड हो गया, FRP bypass open का ऑप्शन आ गया। अभी Android 8 9 10 इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है, इसे इंस्टॉल होने दीजिए। अगर दोस्तों ये ट्रिक आपको अच्छी लगती है, video अच्छी लगती है, तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, video को शेयर करिए, लाइक करिए और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। दोनों एप्लीकेशन सेंड हो गए, FRP bypass को आपको ओपन कर लेना है, ओके। उसके बाद ओपन के बाद आप थ्री डॉट पे क्लिक करें, ब्राउज साइन इन पे क्लिक करें, ओके पे क्लिक करें, ठीक है। Sign in, Google sign in का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास होना चाहिए कोई भी जीमेल आईडी, आपके पास एक्स वाई जेड कोई भी जीमेल आईडी हो, यहाँ पे आपको उसकी ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए गूगल साइन इन का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पे सिंपल हम अपनी जीमेल आईडी यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो जीमेल आईडी आपको यहाँ पे ऐड करनी है, ओके। जीमेल आईडी हमने ऐड कर ली, यहाँ से सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब ये इसका पासवर्ड मांगेगा तो पासवर्ड हमें डालना है, पासवर्ड का ऑप्शन आ गया, तो यहाँ पे हम सिंपल पासवर्ड ऐड कर लेते हैं, ओके। पासवर्ड मैंने एंटर किया, यहाँ से नेक्स्ट करेंगे, साइन इन। अब क्या होगा, जीमेल आईडी जो हमने डाला था साइन इन होगा और ये ऑटोमेटिक बैक भी आ जाएगा।
ये देखिए साइन इन हो रहा है, जैसे ही साइन इन कंप्लीट होगा ये ऑटोमेटिक बैक आ जाएगा, ठीक है। ये जो डिवाइस है इसका वर्क फिनिश हो गया, इसको साइड में रख लेते हैं। ये देखिए साइन इन हो गया, ओके। तो अब क्या करना है दोस्तों, डिवाइस को रिबूट कर देना है। ये बैक आ गया ना, तो डिवाइस को आप रिबूट कर दें। तो यहाँ मैं पावर बटन को प्रेस करके डिवाइस को रिबूट यानी कि रिस्टार्ट कर देता हूँ, ठीक है। इस video में दोस्तों मैं tecno के एक्स वाई जेड उन सारे मोबाइल का frp bypass करने का तरीका बता रहा हूं जिसका सॉफ्टवेयर android 11, 12 या 13 से अप टू डेट हो। और आप frp bypass करते वक्त जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा, तो इसका सोल्यूशन आपको बता रहा हूँ। आई होप कि ये video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। और video शूट करने में, एडिट करने में बहुत सारी मेहनत होती है। तो ये आपको दोस्तों जो video है ना, पूरे यूट्यूब पे फर्स्ट video आपको मिलने वाली है और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। सो प्लीज़ सपोर्ट करिए, video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, बहुत ईजी है दोस्तों, बस वन क्लिक। और video पे कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट्स हमारे अदर व्यूअर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखते हैं। सो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, अपना फीडबैक ज़रूर दें, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कंटिन्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए, ट्रिक्स पाने के लिए बेल आइकन को तो पक्का प्रेस करिएगा, ठीक है। तो डिवाइस को हमने रिबूट किया है। अभी आप देखेंगे दोस्तों अकाउंट एडेड होगा, मतलब जो जीमेल आईडी हमने इसमें ऐड किया वो ऐड हो चुका है, आपको आगे चल के दिखाऊंगा, ठीक है। डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो गई। अब आपको सेटअप करना है, सेटअप करते हैं। और यहाँ हम सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस में टाइम लेता है तो आपको वेट करना है, कोई जल्दबाजी नहीं, ठीक है। अब यहाँ से नेक्स्ट करिए, स्किप करिए, ओके। अभी करना क्या है दोस्तों, डिवाइस ये जो वाईफाई से आपने कनेक्ट कर रखा है इसको पहले फॉरगेट करना है, ठीक है, क्योंकि ये आगे प्रोसेस नहीं करेगा। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ओके। यहाँ से मैं सिंपल फॉरगेट करूँगा, ठीक है, फॉरगेट हो गया। उसके बाद यहाँ से हम बैक चले आएंगे बिल्कुल फिर से होम स्क्रीन पे, ठीक है। अब आपको फिर से डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट करना है, तो नेक्स्ट पे क्लिक करिए, नेक्स्ट पे क्लिक करिए, स्किप करिए, ओके। कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ गए। हमने डिवाइस का वाईफाई डिस्कनेक्ट किया था तो हमें फिर से डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट करना होगा, ठीक है। डिवाइस कनेक्ट हो गई, थोड़ा सा वेट करेंगे तो ये आगे प्रोसेस कर जाएगा, थोड़ा सा वेट करिए। ये देखिए आगे प्रोसेस किया, नेक्स्ट करिए, ओके। बॉक्स को चेक करिए, उसके बाद नेक्स्ट करिए, okay. Getting your phone ready. अभी देखिएगा अकाउंट एडेड का मैसेज आएगा और जो जीमेल आईडी हमने इसमें ऐड की थी वो सक्सेसफुली इसमें ऐड भी हो चुका है। मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ, थोड़ा सा वेट करिए। video को अगर आपने स्किप नहीं किया तो आई होप कि आपको सोल्यूशन मिल चुका होगा। अगर आप एक टेक्नीशियन हैं तो आपके लिए बहुत ईजी है, और जो टेक्नीशियन नहीं है उनके लिए भी मैंने इसका सोल्यूशन आपको बता ही दिया। बहुत इस बारीकी से आप सारे स्टेप्स को फॉलो करिए, जस्ट अ फ्यू मोमेंट, थोड़ा सा वेट करिए। अभी देखेंगे एक अकाउंट एडेड का मैसेज आ जाएगा, ओके। यहाँ डोंट कॉपी का ऑप्शन आया, डोंट कॉपी पे क्लिक करें।
और ये देखिए दोस्तों, फाइनली आप देख सकते हैं अकाउंट एडेड का मैसेज आ गया। ये जीमेल आईडी शो कर रही है जो कि हमने ऐड किया था, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करिए। तो अब तो आपको अंदाज़ा लग चुका होगा कि डिवाइस की frp bypass हो चुकी है, लेकिन फिर भी मैं कंप्लीट सेटअप करके आपको दिखाऊंगा। ये देखिए गूगल सर्विसेज का ऑप्शन आ गया और नीचे की तरफ जीमेल आईडी शो कर रही है, ठीक है। मोर पे क्लिक करते हैं, मोर पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे यहाँ से, ओके, मोर पे क्लिक करेंगे, स्किप करेंगे, स्किप करेंगे, नो थैंक्स पे क्लिक करेंगे, गेटिंग योर फ़ोन रेडी, थोड़ा सा वेट करिए, यहाँ स्किप पे क्लिक करिए, ओके पे क्लिक करिए। यहाँ से इस ऑप्शन को आप सिंपल स्किप कर दें, स्किप कर दें, okay. Based on Android 12, device का सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट android 12 से अप टू डेट है। इस एरो पे क्लिक करें, बस आपके डिवाइस का FRP कंप्लीटली bypass हो गया, डिवाइस आपकी पूरी तरह से unlock हो गई। थोड़ा सा यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। दोस्तों इस video में मैंने आपको tecno spark go 2023 का frp bypass करने का सबसे लेटेस्ट तरीका बताया। एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद अगर एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है तो इसका सोल्यूशन, बेस्ट सोल्यूशन मैंने आपको दिया। आई होप कि ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। video अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और video पे कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। ये देखिए लॉन्चर एक्टिव हो गया और ये देखिए फाइनली हमारी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो गई और ये देखिए डिवाइस का FRP कंप्लीटली bypass हो गया। अ, दोस्तों लास्ट में अगर ये डिवाइस आपको परचेज करनी हो तो इसका परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। video पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.